मनपा प्रशासंत्वरा लगाय जाने वाले गटर के धक्कनों को चुड़ा कर पैसों में बेचने वाले आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार किया है यह आरोपी गटर के धक्कनों को बेच कर मिलने वाले पैसों से अपनी जरूरते पूरी किया करते शेहर में तहसील पुलिस थाना शेतर सहीत अलग अलग शेतरों से मनपा प्रशासन द्वारा लगाए जाने वाले गटर के धकनों के गायब होने की घटना लगता सामने आ रही थी जिसके बाद सतरेंची पुरा जोन के मनपा कारेकारी अभियंता अनिल पुर्शोतम गोडा ने इसकी शिकायत तहसील पुलिस टेशन में दर्श कराई थी शिकायत के अधार पर जब पुलिस ने कारवाई शुरू की तो सूत्रो द्वारा मिली जानकरी के अधार पर दो आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछता चुई गई जिन पर घटना को अंजाम देने का खुला सा हुआ जानकरी के अनुसार आरोपी शेक इमरान और इर्फान उर्फ सोनु कुरेशी या दोनु ही आरोपी गटर का धकन चुराय करते और उसे दो आरोपियों मनोच कांतप्रसंथ शाहु वशेक इमरान शेक अकबर को बेच दिया करते जिन से पैसे मिलने पर या आरोपी अपनी जरूरतों को पूरा किया करते वहीं आरोपियों के पास से पुलिस ने एक चोरी किया गया वाहन भी जब्त किया है जिसमें आरोपी चोरी के वक्त इस्तिमाल किया करते पुलिस ने मामले में लेपत अन्याद दो आरोपियो कांतर प्रसांच शाहू वशेक इमरान को गिरफतार कर लिया है और आगे की जाच जारी है उस सिल्थिले में हमारे तपास पतक ने उसमें जो आरोपि थे जिन्होंने गड़र के ढकन चुराये थे उनको अरिस्ट किया है उनके नाम है शेक इमरान वल्द शेक अहमद और इर्फान उर्फ सुनु कुरेशी ये पहलवान बाबा दरगा के सामने पाच पाउली में रहते हैं और इन्होंने जो ढकन जिसको बेचेते कबाडी वालों को उनके नाम है मनोज कांता प्रसाथ शाहू ये शोदरा नगर पोस्टे और शेक इमरान वल्द शेक अकबर यह भी शोदरा नगर से हैं तो इन चारों लोगों को यह जो जिन्होंने चूरी किये उनको और जिन्हों जो कबाडी वालों ने इनसे लिये हैं उनको भी एरेस्ट किया गया है और इसमें चूरी करते समय जो एक्टिवा वाहन का इन्होंने इस्तमाल किया था तो वह भी चूरी की थी तो वह भी निश्पन ने किया वह वहन भी रिकॉर किया गया तकरीबन एक चब़ीस हजार और एक एक्टिवा गाड़ी है यह मतलब एक रेकी करते थे और सुबह तकरीबन सुबह की दर्माहन एक चार से पाच के दर्माहन ही आते थे और गडर के डखकन को लेके एक्टिवा गाड़ी के सामने में रखते थे उस पर चद्दर धक्के वह लेके जाते थे इस प्रकार इन्बीसीन नियूस के लिए अकलेश भादू आज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट